दोस्तों, अगर आपका बैंक खाता Punjab national bank, Oriental bank of commerce या फिर यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया में है तो इस वीडियो को पूरा अंत तक ध्यान से देखें। इस वीडियो हम बात करने वाले हैं खाते में कुछ खास बदलाव के बारे में, यानी आपके खाते में कितना मिनिमम बैलेंस जरूरी है और यदि आप मिनिमम बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं तो आपके खाते में कितना चार्ज लगेगा। तो वीडियो को देखते रहे। और हाँ, एक ज़रूरी बात, अगर आप शेयर मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट में दिए गए वीडियो को भी देखें। चलिए अब बात करते हैं पंजाब नेशनल बैंक के मिनिमम बैलेंस के रूल की। दोस्तों, सेविंग अकाउंट में मिनिमम बैलेंस की जरूरत एरिया वाइज अलग अलग है। इस टेबल को देखें, यदि आपका बचत खाता ग्रामीण क्षेत्र की ब्रांच में है यानी रूरल ब्रांच में, तो आपको मिनिमम क्वार्टर एवरेज बैलेंस पाँच सौ रुपये रखना है, यानी खाते का तीन महीने में एवरेज बैलेंस पाँच सौ रुपये आना चाहिए। इसी तरीके से आपका खाता अर्ध शहरी यानी सेमी अर्बन शाखा में है तो, तो आपको खाते में मिनिमम एक हजार रुपये बैलेंस रखना है, यानी तीन महीने का औसत बैलेंस एक हजार रुपये होना चाहिए। और यदि आपका खाता शहरी क्षेत्र या फिर मेट्रो एरिया में है तो आपको सेविंग अकाउंट में दो हजार रुपये औसत बैलेंस रखना है। और अब बात करते हैं कि यदि आप इस तरीके से बैलेंस नहीं रखते हैं तो चार्ज कितना लगेगा। दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो चार्ज लगता है वो दो तरीके से लागू होता है। अभी इस टेबल को देखें, जैसे कि अगर आपकी ग्रामीण क्षेत्र में ब्रांच है तो आप जान चुके हैं कि बैलेंस पाँच सौ रुपये रखना होता है, लेकिन आप दो सौ पचास से ज़्यादा और पाँच सौ रुपये से कम बैलेंस मेंटेन कर रहे हैं तो आपको पचास रुपये और जीएसटी यदि उनसठ रुपये चार्ज देना होगा। दूसरा, यदि आप ढाई सौ रुपये से भी कम बैलेंस रखते हो या जीरो बैलेंस रखते हो तो उस केस में सौ रुपये प्लस जीएसटी यानी हर तीन महीने में एक सौ अठारह रुपये देने होंगे। इसी तरीके से बात करते हैं अर्ध शहरी क्षेत्र की ब्रांच की, जिसमें आपको एक हजार रुपये बैलेंस रखना होता है। यदि आप एक हजार से कम मेंटेन करते हैं लेकिन पाँच सौ से अधिक, तो आपको सौ रुपये प्लस जीएसटी देना होगा। और यदि आप पाँच सौ से भी कम या शून्य रखते हैं तो उस केस में आपको देना होगा एक सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी। अब हम बात करते हैं अर्बन ब्रांच की या फिर मेट्रो ब्रांच की। इसमें आपको मिनिमम बैलेंस रखना होता है दो हजार रुपये। यदि आप एक हजार से दो हजार के बीच में बैलेंस मेंटेन कर रहे हैं तो आपके खाते की पेनल्टी लगेगी एक सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी। और यदि आप एक हजार रुपये से कम रखते हैं या फिर जीरो बैलेंस रखते हैं तो उस केस में दो सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी यानी दो सौ पचानवे रुपये आपको हर तीन महीने में देने होंगे। ये चार्जेस बैंक द्वारा हर तीन महीने में एक बार काटे जाते हैं, जिनको मिनिमम बैलेंस पेनल्टी कहते हैं। दोस्तों, यदि आप OBC या फिर यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया के ग्राहक हैं तो आज ही Digitalbankingindia चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऑलरेडी PNB bank से संबंधित ढेरों वीडियो बना चुके हैं और टाइम टाइम पर अपडेट देते रहते हैं। इसलिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।
तो अब फिक्स डिपॉजिट बनाने में ज़्यादा समझदारी नहीं है। अब बात है कि हम ज़्यादा ब्याज कमाना चाहते हैं या ज़्यादा रिटर्न चाहते तो क्या करें, क्योंकि यह सिस्टम पुराना हो चुका है। यदि आप यंग हैं और थोड़ी रिस्क लेने की हिम्मत भी रखते हैं तो आपके लिए काफ़ी सारे ऑप्शन हैं।